दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के एक लेजेंडरी क्रिकेटर हैं एलन बॉर्डर। उन्होंने कहा कि अगर मेरा दोबारा जन्म हुआ तो मैं एलन बॉर्डर नहीं बल्कि वसीम अकरम बनना चाहूंगा। वो इतने इंप्रेस थे from the great allrounder. Sultan of swing को कौन नहीं जानता। उनकी 90 माइल्स पर आवर पर फेंके जाने वाली इन स्विंगिंग यॉर्कर से किस्मत वाले बैट्समैन ही बच सकते थे। And who can forget his magical spell in the 1992 World Cup when he single-handedly led Pakistan to victory, जब उन्होंने back to back Alan Lamb और क्रिस लुइस को अनप्लेबल डिलीवरी से बोल्ड किया।
Playable.
What a great delivery. Left arm round the wicket. Alan Lamb has been cleaned up.
Which are forever entrenched in the memories of everyone. The one that gets Lamb, the one that gets Lewis, reverse swing at his best.
Wasim Akram is on a hat-trick.
आज मैं आप लोगों से वसीम अकरम की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि उन्होंने रिसेंटली अपनी ऑटोबायोग्राफी पब्लिश की है जिसका टाइटल है Sultan. What a marvellous book it is, क्योंकि इसमें उनकी जिंदगी की सारी स्टोरी कवर्ड है। बचपन से लेकर अब तक जो उन्होंने जिंदगी गुजारी है उसको उन्होंने इस किताब में डिटेल में एक्सप्लेन किया है। लेकिन कुछ वाकयात ऐसे हैं जो इंसान के होश उड़ा देते हैं। शोएब अख्तर ने अपनी किताब कंट्रोवर्शियली योर्स में लिखा था कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम जानवरों का एक टोला है। उस वक्त तो मुझे उनकी बात पर यकीन नहीं आया, लेकिन जब मैंने वसीम अकरम की ये किताब सुल्तान पढ़ी तो मुझे उनकी बात पर पूरा यकीन हो गया। पाकिस्तान क्रिकेट की जो नाइंटीज़ की टीम थी वो हमारी शायद सबसे टैलेंटेड टीम थी, लेकिन ये बात भी सच है कि उस टीम में सबसे ज्यादा सेल्फिश लोग थे, सबसे ज्यादा पॉलिटिक्स थी, सियासत थी, खुद गर्जी थी और इल्जाम तराशी थी। जब आप ये किताब पढ़ेंगे ना वसीम अकरम साहब की, you will get to know, in fact आपका दिमाग फट जाएगा इसकी कहानियां सुन के कि किस तरीके से प्लेयर्स एक दूसरे की टांगें खींचते थे। This book actually made me very sad, क्योंकि I remember back in the nineties I was a cricket freak. मैं ऑब्सेस था पाकिस्तान क्रिकेट से। हम लोग पूरी पूरी रात उठ के क्रिकेट मैचेस देखा करते थे और जिंदगी में शायद क्रिकेट के अलावा कुछ था भी नहीं। But as I grew up I realise कि जिन प्लेयर्स को हम लोग सपोर्ट करते थे, they were men of straw and they were men of low character. इस किताब की मेन हाईलाइट्स हैं ही वो पॉइंट जब 1992 के बाद क्रिकेट में असल सियासत का आगाज हुआ and which eventually led to match fixing. Anyways, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो वसीम अकरम ने इस बुक में डिस्कस की हैं वो है प्लेयर्स के हवाले से, जैसे कि उनका रिलेशनशिप इमरान खान और जावेद मियांदाद के साथ कैसा था, आमिर सोहेल, रमीज राजा, वकार यूनस, आकिब जावेद, इंजमाम उल हक, मुश्ताक अहमद और सलीम मलिक जैसे प्लेयर्स के बारे में वसीम अकरम का क्या ओपिनियन था। उस वाक़े का भी डिटेल में जिक्र है जब वेस्ट इंडीज के साहिल पर वसीम अकरम, वकार यूनस और मुश्ताक अहमद मैरुआना पीते हुए पकड़े गए थे। इसके अलावा मैच फिक्सिंग की कंप्लीट डिटेल्स मौजूद हैं, specially the 1996 World Cup quarter final. Wasim Akram has been really honest in the book. उन्होंने ये किताब बड़े ही सच्चे और खरे अंदाज में लिखी है।
इसीलिए उन्होंने अपनी जो कोकेन की एडिक्शन है उसका भी डिटेल में जिक्र किया है। इसके बारे में आगे वीडियो में जरूर बात करेंगे। शाहरुख खान साहब के बारे में वसीम अकरम क्या सोचते हैं और किस तरीके से शाहरुख खान ने वसीम अकरम की हेल्प की, उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। वसीम अकरम की फर्स्ट वाइफ हुमा का भी जिक्र है, किस तरीके से वो उनकी जिंदगी का एक बहुत ही बड़ा फाउंडेशन पिलर थी। शनीरा के साथ किस तरीके से उनकी मुलाकात हुई, दोस्ती हुई और इवेंचुअली शादी हुई, इसको भी उन्होंने इस किताब में मेंशन किया है। And lastly you get to know what the mindset of a champion is. चलें इस किताब के कुछ वाकयात को डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों, पिछले चार सालों में मैंने अपने इस चैनल Book Buddy पर आप लोगों के लिए दो सौ से ज़ायद बुक रिव्यूज किए हैं, लेकिन अब वक्त आ गया है अपनी पहली किताब पब्लिश करने का और मुझे बहुत ही एक्साइटमेंट हो रही है आप लोगों को अनाउंस करते हुए कि मेरी पहली किताब रीडिस्तान मार्केट में आ चुकी है। मैंने बड़ी मेहनत से आपके लिए किताब लिखी है और डिजाइन की है। इसमें आपको बहुत कुछ मिलेगा, philosophy, psychology, business management, self help, history, fiction, non fiction, classics, you name it, it has it. एक बात मैं आपको गारंटी कर दूं कि this will be one of the best books you will buy in your entire life. So go and grab Readistan today. Wasim Akram लिखते हैं कि उन्होंने अपने क्रिकेटिंग डेज में बहुत सारे ग्रेट प्लेयर्स के साथ खेला, जैसे कि Sachin Tendulkar, Brian Lara, Muralitharan, Shane Warne, Viv Richards. लेकिन इनके साथ खेलना बहुत ही आसान था। असल जो मुश्किल थी ना, वो मुश्किल थी टीम के अंदर जो तबाही और बर्बादी थी, जो पीसीबी की साजिशें थी और जो कौम की वसीम अकरम से एक्सपेक्टेशंस थी। और ये वाकई में सच है कि अगर ये मसाइल ना होते तो शायद वसीम अकरम हजार विकेट्स ही ले जाते। इतना टॉक्सिक और अनप्रोफेशनल इदारा तो शायद पाकिस्तान पुलिस भी नहीं होगा। एनीवेज, कमिंग बैक, वो लिखते हैं कि एक पेंडू से सुल्तान ऑफ स्विंग बनने का सफर was full of controversies and challenges, और इसी कहानी को बताने के लिए मैं ये किताब लिख रहा हूं। वो अपने बचपन के बारे में बताते हुए लिखते हैं कि किस तरीके से वो मजंग लाहौर की गलियों में खेला करते थे और किस तरह एक दफा उनको बॉलिंग कराते हुए एक शख्स ने देखा जिसका नाम था Khalid Mahmood. As soon as he saw Wasim Akram, उन्होंने देख लिया कि ये एक स्पेशल टैलेंट है और अगले ही दिन जाके उन्होंने उनको लुधियाना जिम खाना में दाखिल करा दिया। वहीं से वसीम अकरम का हार्ड बॉल करियर स्टार्ट हुआ। लेकिन पाकिस्तान टीम में वसीम अकरम को लाने वाले थे legendary batsman Javed Miandad, who had a special eye for hunting talent. यही जावेद मियांदाद जो वसीम को टीम में लेकर आए, इन्हीं के साथ बाद में वसीम अकरम के कॉन्फ्लिक्ट्स हुए, लड़ाइयां हुई। इस बुक में उन्होंने अपना क्रिकेटिंग करियर डिटेल में डिस्कस किया है, लेकिन एक बात जो सामने आती है वो है उनकी chemistry and friendship with the great Imran Khan. Imran Khan को वसीम अकरम का गॉड फादर कहा जाए तो गलत नहीं होगा। He guided him all the way.
इमरान खान इस लेवल तक Wasim Akram को गाइड करते थे कि अक्सर औकात वो उनको ये भी बताते थे कि अगली बॉल तुमने कौन सी डालनी है। यही वजह है कि he holds Imran Khan in high regard, he actually loves him. वो आज भी उन्हें स्किपर कहते हैं। इनफैक्ट जब इमरान खान रिटायर हो गए उसके बाद भी Wasim Akram अक्सर औकात फोन के जरिए उनसे एडवाइस लिया करते थे। पाकिस्तान क्रिकेट में जो असल नॉनसेंस शुरू हुई है ना, वो हुई है 1992 के वर्ल्ड कप के फाइनल के बाद, और इस कॉन्फ्लिक्ट का आगाज हुआ था इमरान खान की 92 फाइनल की विनिंग स्पीच के बाद। कंट्रोवर्सी इस बात पर यह बनी, प्लेयर्स ने यह कहा कि जो इमरान खान की विनिंग स्पीच थी उसमें वो बहुत सेल्फिश थे। उन्होंने प्लेयर्स को तो प्रेज नहीं किया, उनकी कोई तारीफ नहीं की, उन्हें अपने अस्पताल की पड़ी हुई थी। जब पाकिस्तानी टीम ऑस्ट्रेलिया से वाया सिंगापुर वापस आ रही थी तो रमीज राजा और जावेद मियांदाद ने Wasim Akram को बुलाया और कहा कि तुम हमारे ग्रुप में शामिल हो, ये वो लोग हैं जो अपना प्राइज मनी अपने पास रखेंगे बजाय इसके कि शौकत खानम अस्पताल को दें। इसके जवाब में Wasim Akram ने नाराजगी का इजहार किया और कहा कि मैं इस बहस का हिस्सा नहीं बनना चाहता। वो इस बुक में लिखते हैं कि इस बात के बाद इमरान खान और बाकी प्लेयर्स में एक डिस्टेंस हो गया जो शायद आज तक कायम है। वो इमरान खान और जावेद मियांदाद के ताल्लुक के बारे में लिखते हैं कि उनके दरमियान एक अनईजी रिलेशनशिप था, sort of a love hate relationship. दोनों एक दूसरे को पसंद भी करते थे लेकिन दोनों के दरमियान माइनर कॉन्फ्लिक्ट्स भी रहते थे। जावेद मियांदाद के बारे में Wasim Akram लिखते हैं कि वो अपने आप को अक्ले कुल समझते हैं, he knows absolutely everything. Interestingly यही बात शोएब अख्तर ने अपनी किताब कॉन्ट्रोवर्शियली योर्स और शाहिद अफरीदी ने अपनी बुक गेम चेंजर में जावेद मियांदाद के बारे में लिखी है। वो लिखते हैं कि he was a great player but he never grew out of it. उन्हें आज तक लगता है कि वो आज भी क्रिकेटिंग 11 का हिस्सा हैं, जिसकी वजह से वो एक अच्छे कोच नहीं बन पाए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान क्रिकेट में असल मंकी बिजनेस स्टार्ट हुआ 1992 वर्ल्ड कप फाइनल के बाद, जब टीम में बहुत सारे धड़े बन गए, ग्रुप बंदियां हो गईं। एक जगह थे रमीज राजा, वकार यूनस, मुश्ताक अहमद, राशिद लतीफ, सलीम मलिक और दूसरी तरफ थे Wasim Akram। इन सब प्लेयर्स ने Wasim Akram की कैप्टनसी में खेलने से इनकार कर दिया। जब आप ये किताब पढ़ेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि ड्रेसिंग रूम का एनवायरनमेंट कितना टॉक्सिक होता था। ये लोग एक दूसरे को मारने को दौड़ते थे। इतनी लीथल धड़ेबाजी थी टीम में कि आप सोच भी नहीं सकते। वो लोग जो नाइंटीज़ में क्रिकेट देखते थे पाकिस्तान की, वो जब ये किताब पढ़ेंगे उनको अंदाजा होगा कि कितने वो पैशनेट थे पाकिस्तान क्रिकेट के बारे में। टीवी पर हमें सब सही नजर आता था, लेकिन पसे पर्दा दे वर एट लॉगरहेड्स, ये एक दूसरे से लड़ते फिरते थे। इसके अलावा और बहुत से वाकयात का जिक्र है, स्पेशली जो वेस्ट इंडीज में वकार यूनस, Wasim Akram और मुश्ताक अहमद पकड़े गए थे मैरुआना स्मोक करते हुए। लाइक I said कि Wasim Akram ने इस किताब को बड़ी ही सच्चाई से लिखा है, इसीलिए उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया है कि उनके साथ एक रम की बॉटल भी थी और कुछ लड़कियां वहां पर आके मैरुआना स्मोक कर रही थी, तो उन्होंने कहा एक दो पफ लेने में क्या मसला है। उसके बाद का जो वाकया है वो आप इस किताब में पढ़ सकते हैं।
इसके अलावा जो मैच फिक्सिंग का स्कैंडल था जो 1994 से all the way till 1999 continue रहा, उसके बारे में भी डिटेल्स शामिल हैं। जो जस्टिस कयूम की रिपोर्ट थी मैच फिक्सिंग स्कैंडल के बारे में, उसका भी जिक्र Wasim Akram डिटेल में करते हैं। वो लिखते हैं कि इट्स अ शॉकिंग रिपोर्ट जो कभी-कभी स्किज़ोफ्रेनिक लगती है, अपनी ही बातों को रिपोर्ट में कॉन्ट्राडिक्ट किया गया है। एक और बहुत ही खूबसूरत बात जो इस किताब में स्टैंड आउट करती है वो है Wasim Akram का अपनी फर्स्ट वाइफ हुमा के साथ relationship. She was the cornerstone of his progress. Wasim Akram ने शायद जितनी भी तरक्की की है उसके पीछे हुमा का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि वो उन्हें इस टर्मोइल के अंदर इमोशनली बैलेंस रखती थी। वसीम ने उनके साथ जो वक्त गुजारा दैट इज डेफिनेटली ब्यूटीफुल। इसके अलावा उन्होंने अपनी कोकेन एडिक्शन का भी जिक्र किया है, जब 2003 वर्ल्ड कप के बाद उन्होंने रिटायर किया and he had nothing much to do except for commentary, जिसको वो कहते हैं कि वो कभी भी इंजॉय नहीं करते थे because it never gave him the kick and the high that cricket used to give. लिहाजा वो कोकेन के नशे में पड़ गए। ही वाज एब्सोल्युटली एडिक्टेड, इस हद तक कि उन्हें रिहैबिलिटेशन सेंटर में डाला गया। अगेन जो वसीम की फर्स्ट वाइफ थी हुमा, उन्होंने उनको बहुत हेल्प की कोकेन एडिक्शन को खत्म करने में। शनीरा के साथ उनकी किस तरीके से मुलाकात हुई, दोस्ती हुई और इवेंचुअली शादी हुई, इस वाक्य को भी उन्होंने इस किताब में शामिल किया है। इसके अलावा वो शाहरुख खान के बारे में लिखते हैं कि वो एक बड़े दिल का आदमी है, he is a man with big hands, और वो एक ग्रेट ओनर है। जब वो अपनी जिंदगी के बहुत ही टफ टाइम से गुजर रहे थे, ये कोकेन एडिक्शन का चक्कर था, तो उस वक्त शाहरुख खान ने उनको एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट दिया in the form of bowling coach for Kolkata Knight Riders. Shahrukh Khan की जिस तरह पूरी दुनिया तारीफ करती है, उस तरह वसीम ने भी की है। All in all it's a good read for people who love Wasim Akram. लेकिन एक बात जो मुझे इस किताब को पढ़ के फील हुई वो ये कि हम लोग अपने हीरोज की कदर नहीं करते। वो लोग जो हमारे मुल्क का नाम रोशन करते हैं, वो लोग जो पाकिस्तान का एक पॉजिटिव इमेज पोर्ट्रे करते हैं, वो लोग जो हमारे नेशनल हीरोज हैं, उनको भी हम लोग जलील कर देते हैं। Wasim Akram की बातों से ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं उनके दिल में ये रिग्रेट मौजूद है कि हम लोगों ने उनको सही ट्रीट नहीं किया। Although he loved his playing days, but somewhere inside his heart of heart कोई ना कोई रंजिश जरूर मौजूद है। Anyways, Sultan is a good read. इस किताब को पढ़ें और अपने नेशनल हीरोज को वैल्यू करें। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन जरूर प्रेस कीजिएगा। Until next time, goodbye.